सारे लोग तैयार हैं, पैसे से पैसा कैसे बनाएं उसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। चलिए हम्म तो सबसे पहले तो ये तो मैं बाद में बताऊंगा आपको, चलो मैं पहले ही बता देता हूं, कहे कहे कि पैसा कहां से लाएं उसके बारे में खैर अपन डिस्कशन करते। तो चलो सपोज करते हैं कि आपके पास पैसा है थोड़ा बहुत, मान लो आपके पास आपके हजार रुपए भी सैलरी है, सौ रुपए होंगे, हजार रुपए सैलरी है, नौ सौ रुपए खर्च कर दिए होंगे, सौ रुपए होंगे, कुछ तो होगा जो भी आपके पास पॉकेट में है, ठीक है। अपन तो मिनिमम से शुरू करते हैं क्योंकि मैं जानता हूं सौ रुपए भी बहुत बड़ी बात होती है। अगर आप मिनिमम रुपए पर भी हो तो देखो, अगर आपके पास पैसे हैं, ठीक है, जरूरत आपकी पूरी हो चुकी है, तब उसके बाद अगर थोड़े बहुत अगर आपने सेव किए हैं तो वो सेव्ड पैसे कहां लगाएं, ये सवाल उठता है। तो सेव्ड पैसे कहां कहां लगाए जा सकते हैं? एक तो आप लगा सकते हो बिजनेस में। अब बिजनेस में थोड़े पैसों से काम ही नहीं चलता, प्रॉब्लम ये है, ठीक है। अब मैं एक बता देता हूं, पर वैसे ये बात, अगर आपके पास पैसे हैं तो आप बिजनेस लगाओ, बिजनेस में लगाओगे, ये रिस्की बहुत ज्यादा है, लेकिन इसके रिटर्न का कोई मुकाबला ही नहीं है। अगर वो बिजनेस चल पड़ा तो इसके रिटर्न का कोई मुकाबला नहीं है। इसका मतलब बिजनेस सबसे ज्यादा प्रॉफिटेबल है अगर आपको अपने आप पे यकीन है और अगर आप हाई रिस्क उठाने को तैयार हो तो। लेकिन हर किसी में यह मादा नहीं होता, क्योंकि बिजनेस के लिए रिस्क भी बड़ा होता है, डिफिकल्टी भी ज्यादा होती है। क्यों? एक तो बिजनेस का आइडिया सेलेक्ट करो, फिर उसमें इन्वेस्टमेंट अच्छा खासा होता है, सौ रुपए से तो काम चलेगा नहीं, है ना। सौ रुपए से काम चल भी सकता है अगर हम लोग यही सोचें कि चलो चाय चाय की थड़ी खोल लेते हैं, चाय की थड़ी में क्या लगता है, मतलब थोड़ा बहुत इधर से उधार लिया तो चल सकता है, but that is a small business. But again बड़े बिजनेस के लिए आपको बड़ी टीम चाहिए, ठीक है, आपको इनकी बारीकियां पता होनी चाहिए, रिस्क बहुत ज्यादा है और पैसा भी थोड़ा ज्यादा चाहिए, तो बिजनेस वाला काम तो बनेगा नहीं हाल फिलहाल तो। और बिजनेस ऐसी चीज है, बाहर निकल के कोई ऑनलाइन बिजनेस करना चाहते हो तो अलग बात है, पर बिजनेस के रिटर्न का कोई मुकाबला नहीं है। लेकिन बिजनेस में रिस्क बहुत ज्यादा है, रिटर्न ज्यादा है तो रिस्क भी बहुत ज्यादा है, समझ रहे हो। तो और इतना समय भी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है बिजनेस में, समय भी बहुत लगता है, इतना तो समय हमारे पास है ही नहीं, इतना टाइम कैसे देंगे। अब दूसरी चीज पर आते हैं, if you have money you can invest that money, आप उस पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हो। तो बिजनेस तो भूल जाओ, इन्वेस्टमेंट पे आ जाओ, यही हमारा टारगेट है। इन्वेस्ट मनी, आपने पैसा लगा दिया, भूल जाओ, आपको समय नहीं देना उसके बाद, समझ रहे हो। अब इन्वेस्टमेंट कहां कहां होती है जरा आप समझो। सबसे पहले तो इफ यू हैव मनी, अगर आपके पास एक्स्ट्रा अमाउंट है, आप क्या कर सकते हो, आप एफडी में डाल दो, आरडी में डाल दो, पीएफ में डाल दो। ये ऐसी चीजें हैं जिनमें सबसे कम रिस्क होता है, कोई रिस्क नहीं है, मतलब ना के बराबर रिस्क होता है, अनलेस अनटिल आपका जो बैंक है वही डूब गया तो अलग बात है, अदरवाइज इसमें कोई रिस्क नहीं है। आपको वो बोलेंगे आजकल तो वैसे एफडी में बहुत कम रिटर्न मिलते हैं, एचडीएफसी मैं बात करूं या फिर आईसीआईसीआई की बात करूं, जो भी बैंक है, पांच परसेंट की रिटर्न है टोटली, जो पैसा दोगे उसका पांच परसेंट साल भर में आपको रिटर्न मिलेगा, बहुत कम रिटर्न है। इससे ज्यादा तो इन्फ्लेशन है, इससे ज्यादा तो महंगाई हो चुकी है, तो वो रिटर्न ना के बराबर है। हाँ, इसमें लो रिस्क है, ठीक है, लेकिन सॉरी, हाँ रिस्क लो है, रिस्क फ्री है, लेकिन रिटर्न भी अच्छे नहीं मिलते हैं।
एफडी में अगर आपने पैसा रख रखा है, ठीक है, सहूलियत के हिसाब से आपको काम आ जाता है, वो ऐसा रखा है कि चलो मुसीबत में काम आएगा, ठीक है, बट अगर आपके पास एक्स्ट्रा पैसा फिर आपने रख रखा है तो वो कुछ नहीं करने वाला, एफडी आरडी से कुछ नहीं मिलता, ठीक है, बहुत कम रिटर्न्स होते हैं। इसके अलावा आप गोल्ड और प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर सकते हो। अरे यार गोल्ड और प्रॉपर्टी तक के पैसे होते तो बात ही क्या थी, हमारे पास इतने पैसे ही नहीं है। गोल्ड और प्रॉपर्टी की इन्वेस्टमेंट के साथ प्रॉब्लम यह है कि बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव है। गोल्ड के लिए कहां से पैसा लाएं, इतना तो महंगा हो रखा है। प्रॉपर्टी के लिए कहां से पैसा लाएं, प्रॉपर्टी कोई आ जाएगी क्या सौ रुपए में? नहीं आएगी। तो ये भी इन्वेस्टमेंट की एक एरिया है, but in that case time consuming है और एक्सपेंसिव बहुत है। इतना पैसा कहां से लाएंगे हम लोग, इतना पैसा है ही नहीं हमारे पास। फिर तीसरा सेक्टर कौन सा है? म्यूचुअल फंड। हाँ, ये जो ये अब अब आप आ गए हो sharemarket में। sharemarket में एक ये थोड़ा सा थोड़ा कम रिस्क वाला काम है। यहां पर sharemarket में इन्वेस्टमेंट हो रही है बट म्यूचुअल फंड के थ्रू हो रही है। ये लेस रिस्की है एज कंपेयर टू डायरेक्ट आप जो शेयर खरीदते हो, लेकिन यहां पर एवरेज एवरेज रिटर्न्स मिलते हैं। अगर आप म्यूचुअल फंड में पैसा लगाते हो, एसआईपी कर रखी होगी बहुत सारे लोगों ने, तो यहां से जो रिटर्न मिलते हैं वो मैक्सिमम कितने होंगे, सात परसेंट से लेके पंद्रह अठारह परसेंट तक रिटर्न मिलता है, इससे ज्यादा रिटर्न नहीं होता। अठारह परसेंट मिल गई तो वैसे बहुत बड़ी बात है, बट यहां पर इतना रिटर्न नहीं है। बट यहां पर आप थोड़े पैसों से भी काम चल सकता है। अगर आप सौ रुपए हो तो भी आप म्यूचुअल फंड में लगा सकते हो। लेकिन अगर वही सौ रुपया अगर आप में रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी है और अगर आप sharemarket में लगाते हो डायरेक्टली, तो यहां पर आपको रिटर्न भी अच्छे मिलते हैं। तो आप जरा समझो, इफ यू हैव मनी तो बिजनेस से अच्छा कुछ नहीं हो सकता, बट उसके लिए स्किल चाहिए। इतना तो हमारे पास टाइम है नहीं। लेकिन इन्वेस्टमेंट के चार तरीके हैं, एक दो तीन चार। इसमें भी ये तो किसी काम का नहीं है क्योंकि रिटर्न से ज्यादा तो पैसा बर्बाद हो रहा है, इसमें बहुत पैसा चाहिए तो ये भी किसी काम का नहीं है। बचे दो, एक म्यूचुअल फंड जिसमें ज्यादा रिटर्न नहीं मिलते, लेकिन ये इसमें रिस्क ज्यादा है लेकिन रिटर्न बहुत अच्छा मिलता है अगर आपने ढंग से समझ के लगा लिया तो। Overall we are talking about investment, we are talking about share market directly. मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है म्यूचुअल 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 फंड्स में पैसा लगाने का। आप इच्छा हो तो आप लगा सकते हो, मैं ये नहीं कह रहा हूं, अच्छे होते हैं, रिटर्न इतने ज्यादा नहीं, मजा नहीं आता। sharemarket में डायरेक्टली जब आप पैसा लगाते हो you will enjoy that as well. कैसे एंजॉय करोगे that I will tell you, don't worry. पैसा घटता है बढ़ता है, कहां से पैसा आएगा ना उसके बारे में बताऊंगा तो फिर आपको मजा भी आएगा, तो पूरे ध्यान से देखना। तो ओवरऑल बात यही है, एफडी आरडी में कुछ नहीं रखा, गोल्ड प्रॉपर्टी बहुत महंगी है, अपने बस की बात नहीं है। थोड़ा बहुत पैसा उसको कहां डालें, या तो म्यूचुअल फंड में या sharemarket में। sharemarket में डालोगे उसके लिए आपको जिगरा चाहिए।